दही बड़ा या दही भल्ले की चाट हम सभी को बहुत पसंद आती है। स्पेशली उत्तर भारत में तो दही बड़ा बहुत पसंद किया जाता है, जिसे दिवाली और होली के मौके पे तो ज़रूर से बनाया जाता है। वैसे तो देखिए दही बड़ा का जो बड़ा होता है वो तेल में तल कर बनाया जाता है, लेकिन अगर आप ज़्यादा तला भुना खाना पसंद नहीं करते हैं या फ्राई चीज़ों से परहेज़ करते हैं तो आप बिना तले हुए दही बड़ा को इस ख़ास तरीके से भी बना सकते हैं, जिसमें हम तेल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो आइए मैं आपको इसकी रेसिपी बताती हूँ कि हमें बिना तले हुए दही बड़ा कैसे बनाना है। तो दही बड़ा बनाने के लिए हम सबसे पहले दाल का पेस्ट बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कप उड़द की दाल और एक कप मूंग की दाल को रात भर के लिए पानी में भिगो के रख दिया था। अभी हम इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और इसे एक मिक्सी जार में ऐड करके महीन पेस्ट बना के हमें इसका रेडी कर लेना है। तो आप इसको पीसने के टाइम पे इस बात का ध्यान रखें कि आप इसमें बहुत ज़्यादा पानी ना डाल दें, वरना ये फिर अच्छे से बनेगा नहीं। एकदम थोड़ा सा पानी ऐड करके हमें इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए महीन पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है कद्दूकस किया हुआ अदरक। कद्दूकस किया हुआ अदरक ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और बस थोड़ा सा इनो ऐड करेंगे। उसके बाद हमें इसे अच्छे से मिला लेना है और इसे ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे। और फिर हम इसे बनाने वाले हैं इडली स्टैंड में। तो जैसे हम नॉर्मल इडली बनाते हैं तो ठीक हमें उसी तरह से इसे बना के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इडली का बर्तन निकाल लिया है और इसमें मैंने जस्ट एक एक ड्रॉप देसी घी डाल दिया है, मेल्टेड देसी घी मैंने इसमें डाल दिया है, जिससे कि ये चिपके ना। और अगर आप नहीं लगाना चाहते तो आप ना लगाएं, आप डायरेक्ट इसे इसी तरह से भी बना सकते हैं। फिर इसे हम इडली स्टैंड में डाल के हमें इसे 10 से 15 मिनट के लिए स्टीम कर लेना है, भाप में पका लेना है जैसे हम इडली पकाते हैं। तो यहाँ पे देखिए 15 मिनट हो चुका है। तो ये जो बड़ा है ये बन के तैयार हो गया है। अभी हम एक एक करके इन बड़ों को बर्तन में से निकाल लेंगे और हमें इसे डायरेक्ट कुनकुने पानी में ऐड करते जाना है। तो हम एक एक करके सारे बड़े इस कुनकुने पानी में ऐड कर देंगे। तो ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, आप इसे ज़रूर से फॉलो करें, इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। इससे हमारे बड़े और भी सॉफ्ट बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे पाँच मिनट के लिए कुनकुने पानी में रख दिया था। अब पाँच मिनट के बाद हम इसे पानी में से निकाल लेंगे। हथेली की सहायता से थोड़ा सा इसे निचोड़ के इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और उसके बाद हम जैसे दही बड़ा बनाते हैं वैसे बना के हमें इसे तैयार कर लेना है। तो यहाँ मैंने दही को फेंट के रख लिया था पहले से, चटनी, मीठी चटनी और हरी चटनी बना के रख लिया था। तो बस हमें इस तरह से बना के रख लेना है।
तो यहाँ पे हमारा Oil Free dahi vada बन के तैयार है। ये टेस्टी तो है ही, लेकिन साथ ही साथ ये बहुत हेल्दी भी है। तो हेल्दी खाना खाने का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि आप अपना फेवरेट खाना खाना छोड़ दें, बल्कि आप अपने फेवरेट खाने को एक हेल्दी ट्विस्ट दे के भी इंजॉय कर सकते हैं, वो भी टेस्ट को कॉम्प्रोमाइज़ किए बिना। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी मैं लेती हूँ आपसे विदा और मिलती हूँ अपनी अगली ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।